किसान भायो नमस्कार आपका हमारे यूट्व चैनल में स्वागत हैं तो किसान भायो आज के इस यूडियो में हम बात करने वाले हैं कि लेस्टन के भाव के बारे में कि अब दिपावली की चुटिया आ चुकी है आपको पता होगा कि आज धन तिरस हैं कल कुजनी है परसुके दिपावली उसके बाद चोटी डिपावली है तो 30 तरीक तक मंडी बन रहेगी 30 तरीक बाद सबी मंडिया वापिस कुलने लगेगी और मंडिया चलना सुरू हो जाएगी तो मैं आपको बता देता हूँ कि दिपावली के बाद में मंडिया खुलने पर जो लसुन की आफ़क रहेगी भाव रहेगा उस पर क्या परबाव पड़ेगा तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बता देंगा यही तो हम वीडियो को सुरू करते हैं उसके पहले अभी तक आपने हमरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया हैं तो सब्सक्राइब कर दीजी और उसके पास के कंड़ी के निसान वरी बटन दबा दीजिए जिससे कि आपको हमारे आने वाले वीडियो के नए नोटिपिकेशन जल् बात करते हैं तो आज से तो मंडी बने पर इसके पहले की बात करते हैं तो लसुन में अब बन को मंदी दिखाई दी जिसका कारण यह रहा है कि कि किस्तान भाई तिवारों का समय आ गए हैं दिफावली आ गई हैं तो उनको कुछ समान खरीने के लिए नगदी रुपे की करते हैं उसके लिए वो अपना माल मंडियों तक पहुंचा रहे थे जिसके कारण आहवक बढ़ गई थी तो आहवक बढ़ जाने के कारण अपन को जो लसुन में लसुन की भाव में अपन को मंदी दिखाई दी लेकिन अब दिफावली आ तो अभी मंडियों की छूटिया चल रहे हैं इसके बार में जब वापिस मंडी खुलेगी तो इसके बार में मैं आपको बता देता हूं अगले च्यार से पांच ज्यादा ज्यादा आप आर दिन मान लो आर दिन तक मंडियों में लसुन की आवक बहुत ही ज्यादा बनी रहेगी तो इसके बार में आपको द देखने को मिल सकती हैं दोस्तों इसका कारण यह है कि फिर जिन के पास लसुन रहेगा वो किसान सब निकाल देंगे को हिसा आपको पृटा होगा कि चन्नवरी के एंड में नया लसुन आ जाएगा तब तक किसान भाई हैं जो लसुन को निकाल लेंगे तो दोस्तों मैं लसुन के भाव की बात करता हूं तो जितना आपको पहले जो भाव गिर चुका था वो चार्टी पान जार बीज से बाईस जार पच्ची जार तक आपको भाव देखने को बाद मिल सकता हैं दोस्तों तो आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करना सभी तक यह बात पहुंचा रहा था कि उनके बाव लसुन का जो उनको बाव बढ़िया मिल सके तो दन्यावाद कि सब्सक्राइब हम मिलते नहीं वीडियो में